हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है Realme brand का है। आप देख सकते हैं बैक साइड में नीचे की तरफ Realme की ब्रांडिंग है और मॉडल नंबर आपको बता देता हूं। मॉडल नंबर है realme GT Neo 3T 5G। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है realme GT Neo 3T 5G। Okay, आज की इस video में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं realme GT Neo 3T 5G का FRP bypass करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Google account lock remove करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। तो video को ध्यान से देखिएगा। अगर आपके पास realme GT Neo 3T 5G है और आपकी डिवाइस FRP lock है, यानी कि Google account lock है, तो मेरी इस video को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे without pc without laptop आप अपने realme GT Neo 3T 5G का FRP bypass कर पाएंगे, यानी कि डिवाइस का Google account lock remove कर पाएंगे। एक चीज और बता दूं दोस्तों, मेरी इस video को देखने के बाद आप Realme के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर सकते हैं जिनका software android 12 से अप टू डेट है। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है realme GT Neo 3T 5G, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि Google account lock है। तो इसके लिए मैं सिंपल इस एरो पे क्लिक करूंगा, नीचे से नेक्स्ट करूंगा, सेलेक्ट रीजन, तो यहां से हमें अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी होगी। तो यहां देखेंगे तो इस लिस्ट में आपको मिलेगा इंडिया, तो यहां से मैंने अपनी कंट्री सेलेक्ट की, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। यहां ये बॉक्स है तो आपको सिंपल इस बॉक्स को चेक करना है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। अब यहां देखिए दोस्तों, यहां हम आ चुके हैं कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, और नीचे की तरफ देखिए ये जो नेक्स्ट का ऑप्शन है ये हाईलाइट नहीं है, ओके। और ऊपर की तरफ देखिए एक ऑप्शन आपको मिलता है स्किप का, तो मैं जैसे ही स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करता हूं तो यहां पे देखिए ये मैसेज आ गया। इस मैसेज में लिखा है please connect to a WiFi or mobile data network, okay. तो आपको करना क्या है, यहां पे सबसे पहले अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना है, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहां जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूं। डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई दोस्तों, आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है और ये देखिए नेक्स्ट हाईलाइट हो गया, ठीक है। तो मैं सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करता हूं। अब कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है realme GT Neo 3T 5G, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि Google account lock है। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है, यानी कि Google account lock होती है। अब यहां ध्यान दीजिए, डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन है ड्रा अनलॉक पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न ड्रॉ करना होगा। अगर आपको ये पैटर्न पता है तो आप सिंपल ये पैटर्न यहाँ पे ड्रॉ करें। अगर आपने सही पैटर्न ड्रॉ किया तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से अनलॉक हो जाएगी। लेकिन दोस्तों ये जो पैटर्न है, पैटर्न हमें नहीं पता है। एक चीज और ध्यान दें, यहाँ पे ड्रा अनलॉक पैटर्न का ऑप्शन है, तो यहाँ पे पासवर्ड या पिन का भी ऑप्शन हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। ओके, चूंकि यहाँ पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है, तो अब हम करेंगे क्या, इस ऑप्शन को कैंसिल करेंगे। कैंसिल करने के लिए ऊपर की तरफ देखिए कट का मार्क है, तो मैं सिंपल इस कट के मार्क पे क्लिक करता हूं। अब कुछ सेकंड वेट करिए, यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। आगे चल के डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट वेरीफाई करना होगा। आप देख सकते हैं वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। तो अगर दोस्तों फाइनली अगर आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट पता है ना, तो आप सिंपल ईमेल और फोन में एंटर कर दें और नीचे से नेक्स्ट कर दें। अगर आप सही गूगल अकाउंट एंटर करेंगे तो डिवाइस आपकी बहुत इजीली अनलॉक हो जाएगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली डिवाइस का गूगल अकाउंट भी हमको नहीं पता है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया आपको किसी laptop pc की जरूरत नहीं है। मेरी इस video को देखने के बाद आप realme gt neo 3t 5G ही नहीं बल्कि realme के उन सारे डिवाइसेस का FRP bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर android 12 से अप टू डेट है। तो अब देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आप यहां से बिल्कुल नॉन स्टॉप यहां से बिल्कुल बैक चले आए, आपको बिल्कुल चले आना होम स्क्रीन पे। ओके, हम आ गए होम स्क्रीन पे। अब देखिए आपको करना क्या है। यहां पे दोस्तों आपको करना क्या होगा, डिवाइस का टॉक बैक ऑन करना होगा। तो टॉक बैक कैसे ऑन होता है? टॉक बैक ऑन करने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों, ये देखिए लेफ्ट साइड में आपको वॉल्यूम अप डाउन ये दो बटन्स मिलेंगे, ठीक है। आपको करना क्या है, अप डाउन इन दोनों बटन्स को एक साथ कुछ देर तक प्रेस करके रखना है। तो ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिस्प्ले में टॉक बैक का नोटिफिकेशन यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। तो ये देखिए मैं क्या करता हूं, मैं सिंपल वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखता हूं। अभी देखिएगा टॉक बैक का नोटिफिकेशन शो करेगा। और ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं टॉक बैक का नोटिफिकेशन यहाँ पे शो कर दिया, ठीक है। आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, turn on and don't turn on. आपको सिंपल टर्न ऑन पे क्लिक कर देना है। ओके, अब देखिए अभी भी आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन नहीं हुआ है, एक्टिव नहीं हुआ है। आपको करना क्या होगा, फिर से आपको वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना होगा, तो फाइनली आपके डिवाइस का टॉक बैक एक्टिव हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों मैं क्या करता हूं, मैं फिर से वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखूंगा तो टॉक बैक एक्टिव हो जाएगा। तो ये देखिए इन दोनों बटन को मैंने एक साथ प्रेस किया। अब देखिए नीचे की तरफ देख सकते हैं मैसेज आ गया टॉक बैक टर्न ऑन, और ऊपर की तरफ देख सकते हैं लिखा वेलकम टू टॉक बैक, यानी कि अब हमारे डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑन हो चुका है, एक्टिव हो चुका है। अब एक चीज ध्यान दें यहाँ पे, जब आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो जाता है ना तो आपका टच प्रॉपर वर्क नहीं करता है। कहने का मतलब यह है कि पहले आप एक बार क्लिक करते थे तो आपका टच वर्क करता था, लेकिन अब चूंकि टॉक बैक ऑन हो चुका है ना इसलिए आपको डबल क्लिक करना होगा। ओके, तो टॉक बैक ऑन हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों यहां डिस्प्ले पे आपको उल्टा एल ड्रॉ करना, पिक्चर आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम तरीका से आपको यहां पे उल्टा एल ड्रॉ करना है। जैसे ही उल्टा एल ड्रॉ करेंगे तो आपके सामने ये परमिशन आ जाएगा। आपको करना क्या, इस परमिशन को अलाउ कर देना है, ठीक है। तो अलाउ करने के लिए वाइल यूजिंग द ऐप ये जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे आप डबल क्लिक करेंगे। तो यहां मैं डबल क्लिक करता हूं। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये न्यू इंटरफेस आपके सामने आ जाता है और नीचे की तरफ आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, यूज वॉइस कमांड्स और कैंसल। आपको करना क्या है, यूज वॉइस कमांड्स पे एक बार क्लिक करना है, सिर्फ एक बार। तो आप इस पे एक बार क्लिक करिए। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों ये जो एरिया दिख रही है आपको, इस एरिया में डबल क्लिक करना है और बोलना है गूगल असिस्टेंट। तो इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाएगा। मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूं, ठीक है। मैं सिंपल डबल क्लिक करूंगा और बोलूंगा गूगल असिस्टेंट, गूगल असिस्टेंट। ये लीजिए दोस्तों, गूगल असिस्टेंट ओपन हो गया। नीचे की तरफ ये कीबोर्ड दिख रहा है ना, आपको सिंपल इस कीबोर्ड पे डबल क्लिक करना है। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहां पे आपको करना क्या होगा, आपको यहां पे डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑफ कर देना है। तो ऑफ कैसे होगा, बहुत सिंपल है। जैसे आपने ऑन किया था ना, सेम तरीका से ऑफ होगा, यानी कि अप डाउन इन दोनों बटन्स को आप एक साथ प्रेस करके रखेंगे तो आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑफ हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैं क्या करता हूं, अप डाउन इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखता हूं। नीचे की तरफ देख सकते हैं मैसेज आ गया टॉक बैक टर्न ऑफ, यानी कि अब हमारे डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑफ हो चुका है। अब देखिए, अब आपका जो टच है बिल्कुल प्रॉपर पहले की तरह वर्क करेगा। अब आगे आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखा है ट्राई टाइपिंग, यहाँ पे आप सिंपल टाइप कर दें ओपन स्पेस यूट्यूब। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे मैंने टाइप किया ओपन, ये देखिए मैंने सिर्फ ओपन टाइप किया तो यहाँ पे ओपन यूट्यूब का ऑप्शन मिलता है, आप सिंपल इस पे क्लिक करें। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ये देख सकते हैं यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो गया। अब आगे आपको करना क्या है, ऊपर की तरफ देख सकते हैं गोल आइकन मिलता है आपको, इसे बोलते हैं अकाउंट। तो आप सिंपल अकाउंट पे क्लिक करें। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, आप सेटिंग्स पे क्लिक करें। सेटिंग्स के बाद आपको सिंपली क्लिक करना है दोस्तों अबाउट पे, आप अबाउट पे क्लिक करें और अबाउट के बाद फाइनली आपको क्लिक करना है यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे। जैसे ही यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में welcome to Chrome, Chrome browser open हो जाएगा। ओपन हो गया, आपको इसे सेटअप कर लेना है। तो यहाँ एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, उसके बाद यहाँ से नो थैंक्स कर दें, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, फाइनली जो ब्राउजर है हमारे डिवाइस में पूरी तरह से ओपन हो चुका है। अब आपको करना क्या है, ऊपर का जो एरिया है इसे बोलते हैं एड्रेस बॉक्स, तो आप सिंपल एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें। एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपल टाइप कर देना वी एन रोम। पिक्चर आप देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे मैं सिंपल टाइप करता हूँ वी एन रोम, ओके। उसके बाद नीचे की तरफ ये एरो है, इस एरो पे क्लिक कर देंगे। मैंने वी एन रोम टाइप किया और एंटर किया तो ये सर्च रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आपको करना क्या है, सबसे पहली वाली वेबसाइट बाईपास गूगल अकाउंट 2022, आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड वेट करेंगे तो ये देखिए वी एन रोम की मेन वेबसाइट आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगी। अब देखिए आपको करना क्या है, थोड़ा सा नीचे आइए, थोड़ा सा नीचे, ठीक है, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए first second third, third number का ये जो एप्लीकेशन है M O open setting, mobile open setting, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं कि आपके डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इस डिवाइस का सिक्योरिटी सॉफ्टवेयर मैं आपको चेक करा देता हूं। चूंकि मैंने बताया था कि इस video को देखकर आप Realme के सारे डिवाइसेस जिनका सॉफ्टवेयर android 12 से अप टू डेट है उनका FRP bypass कर सकते हैं, ठीक है। तो इस डिवाइस का भी सॉफ्टवेयर android 12 पे रन कर रहा है, मैं आपको दिखा देता हूं। यहां मैं अबाउट फोन पे क्लिक करूंगा, ओके, और यहां देखिए दोस्तों ये देखिए Realme UI version version 3.0 बिल्कुल अप टू डेट है। एंड्रॉयड वर्जन आप देख सकते हैं 12। ओके, ये देखिए डिवाइस का जो एंड्रॉयड वर्जन है दोस्तों आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी android 12 से अप टू डेट है। इसीलिए दोस्तों मैंने आपको बताया कि मेरी इस video को देखने के बाद आप Realme के उन सारी डिवाइसेस का FRP bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर android 12 से अप टू डेट है। ये देखिए हम बैक आ चुके हैं डिवाइस की मेन सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आप बिल्कुल नीचे आ जाइए। नीचे एक ऑप्शन आपको मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स का, आप इस पर क्लिक करिए। सिस्टम सेटिंग्स के बाद आप नीचे आइए तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का, आप इस पर क्लिक करिए। बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट फोन का, आप रीसेट फोन पे क्लिक करें। रीसेट फोन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। आपको करना क्या है, सेकंड वाला जो ऑप्शन है रीसेट ऑल सेटिंग्स, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहां देखिए रीसेट ऑल सेटिंग्स करके रेड कलर का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। ये देखिए फिर से सेम ऑप्शन आ गया ना, तो आपको फिर से इस पे क्लिक कर देना है। ये देखिए रिस्टोरिंग, यहां पे होगा क्या दोस्तों, आपके डिवाइस का सिस्टम सेटिंग रिस्टोर होगा और जैसे ही रिस्टोर होगा आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ गया। ओके, तो डिवाइस का सिस्टम सेटिंग रिस्टोर हो गया। अब फाइनली आपको करना क्या है, लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यानी कि इरेज ऑल डेटा पे, तो आप इस पे क्लिक करिए। जैसे ही इस पे क्लिक करते हैं ये देखिए यहाँ पे रेड कलर का इरेज डेटा मिलता है, तो आपको इस पे एक बार क्लिक करना है, तो आप इस पे एक बार क्लिक करिए। सेम ऑप्शन फिर से आ गया ना, तो आपको लास्ट में एक बार और क्लिक कर देना है। जैसे ही दूसरी बार क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस यहाँ रिबूट हो जाएगी। आपने देखा दोस्तों डिवाइस रिबूट हो गई। ओके, और अब आप वेट करिए, यहाँ पे नियर अबाउट आपको एक से दो मिनट वेट करना है, आपकी डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। अभी देखिएगा यहाँ पे वाइपिंग प्रोसेस होगा, उसके बाद फिर आपकी डिवाइस रिबूट होगी और उसके बाद मैक्सिमम एक से दो मिनट आपको वेट करना होगा। ये देखिए वाइपिंग प्रोसेस हो रहा है ना, जैसे ये कंप्लीट होगा डिवाइस फिर से रिबूट हो जाएगी। आपने देखा दोस्तों कंप्लीट हुआ, डिवाइस रिबूट हो गई। ओके, तो अभी आप वेट करिए एक से दो मिनट मैक्सिमम। दोस्तों इस video में मैं आपको बता रहा हूं realme gt neo 3t 5G का FRP bypass करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का google account lock remove करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूं, इस मेथड से आप Realme के उन सारी डिवाइसेस का FRP bypass कर पाएंगे जिनका सॉफ्टवेयर android 12 से अप टू डेट है। video में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर मेरी video आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज दोस्तों इस video को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस video को आप लाइक करें प्लीज़। अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा। इससे क्या होगा, आने वाली नेक्स्ट video की नोटिफिकेशन कंटिन्यू आपको मिलती रहेगी। दोस्तों अगर आपके कोई सवाल है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप अपने सवाल और प्रॉब्लम मुझसे जरूर शेयर करिए। आप अपने सवाल और प्रॉब्लम आप हमारे YouTube video के कमेंट बॉक्स में टाइप करिए, मुझसे शेयर करिए, मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। आप चाहें तो इंस्टाग्राम के माध्यम से भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया हुआ है, तो वहां जाइए, मुझे फॉलो करिए और डायरेक्ट अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर करिए। मैं जल्द से जल्द आपके प्रॉब्लम्स की बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा।
तो आपने देखा दोस्तों डिवाइस हमारी रिबूट हुई। अभी आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से एक्टिव होने तक। उसके बाद मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा। और ये देखिए दोस्तों फाइनली डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। ओके, और अब मैं बता दूं, अब आपके डिवाइस का FRP फिलहाल पूरी तरह से बाईपास हो चुका है, लेकिन फिर भी मैं आपको कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। तो सेटअप करते हैं, इसके लिए सिंपल इस एरो पे क्लिक करेंगे, यहां से सिंपल नेक्स्ट करेंगे, सेलेक्ट रीजन, तो यहां से आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। तो यहां इस लिस्ट में आपको मिल जाएगा इंडिया, तो यहां से मैंने इंडिया सेलेक्ट किया, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। ओके, यहां ये बॉक्स है तो इस बॉक्स को चेक करना है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ओके, और यहां पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, हम आ चुके हैं दोस्तों कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे। अभी भी देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन यहाँ पे हाईलाइट नहीं है। ओके, ऊपर की तरफ सेम पहले की तरह आप देख सकते हैं स्किप का ऑप्शन है, लेकिन अब देखिएगा पहले जब मैं स्किप पे क्लिक करता था तो यहाँ पे एक मैसेज आता था और उस मैसेज में ये लिखा होता था कि आप अपने डिवाइस को किसी मोबाइल डेटा या वाईफाई से कनेक्ट करें। लेकिन अब देखिएगा, अब चूंकि डिवाइस का FRP bypass हो चुका है इसलिए ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। तो चलिए मैं सिंपल यहाँ स्किप पे क्लिक करता हूं। आपने देखा दोस्तों यहाँ पे वाईफाई से कनेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आया और यहाँ पे देखिए गूगल सर्विसेज आ गया, यानी कि अब आपके डिवाइस का FRP पूरी तरह से बाईपास हो चुका है। फिर भी मैं कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। यहां मैं मोर पे क्लिक करूंगा, मोर एक्सेप्ट, ओके, इस ऑप्शन को हम सिंपल ऊपर से स्किप करेंगे। ये देखिए नेविगेशन है, इन दोनों में से आपको जो पसंद हो वो आप सेलेक्ट कर लें। मैं सिंपल बटन्स वाला सेलेक्ट करूंगा, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। अनलॉक मेथड का ऑप्शन आ गया, इस ऑप्शन को हम सिंपल यहां ऊपर से स्किप करेंगे, नीचे से डन करेंगे और ये देखिए दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं welcome Realme welcome Realme UI का ऑप्शन आ गया। नीचे की तरफ आपको गेट स्टार्टेड मिलता है, सिंपल आप इस पे क्लिक कर दें। ओके, और ये देखिए दोस्तों कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके मैंने आपको दिखा दिया। फाइनली हमारी device Realme GT Neo 3T 5G पूरी तरह से अनलॉक हो गई, इसका FRP पूरी तरह से बाईपास हो गया, डिवाइस हमारी पूरी तरह से एक्टिव हो गई। ओके, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, मुझे आपके कमेंट का बहुत इंतजार रहेगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है दोस्तों, हेल्पफुल लगती है तो लास्ट में एक बार फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज दोस्तों इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन कंटिन्यू आपको मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.